एक आदमी मज़े से अपनी कार से हाईवे पे ट्रेवल कर रहा था दुपहर का टाइन था और वो अपने मज़े में अपनी धुन में गाड़ी चला रहा था आगे एक पुल था जिसके नीचे नदी थी जब वो आदमी पुल क्रॉस कर रहा था तो अचानक उसको लगा कि गाड़ी चलाने में कुछ दिक्कत हो रही है कुछ प्रॉबलम आ रही है उसको अंदाजा हो गया था कि गाड़ी का कोई ना कोई टायर तो पंक्चर हुआ है उसने उसी वक्त गाड़ी साइड पे लगा ही उतर के देखा करके left side का पीछे वाला tire puncture हो गया अब वो बंदा थोड़ा परेशान कि इतनी तेज धूप में मुझे tire बदलना पड़े रहा खैत जो भी कर लो tire तो change करना ही पड़ेगा उसने गाड़ी में से jack निकाला jack को fit किया उसके बाद tire के bolts कोले और उनको एक साइड में रख दिया अब वो tire को निकालने लगा उसने जोर लगाया चटके से पीछे कीचा इसी दुरान उसका pound bolts पे लगा और चारो bolt नदी में गिर गए अब वो बंदा भ्यंकर वारा परेशान tension में, stress में अब क्या होगा अब मैं tire नहीं change कर पाऊंगा मैं कैसे आगे बढ़ूँगा मुझे जहां पहुंचना है कैसे पहुंचना कितना लेट हो गया हूँ इतनी गर्मी में कोई दूर दूर तक नहीं है मैं किसी से मदद भी नहीं मांग सकता शेट यार ये कहां फस गया क्या हो गया अब वो निराश होकर खड़ा उसकी सोच काम नहीं कर रही क्योंकि जब भी वो सोचने बैठता उसको एक ही बात बार बार याद आती है कि सारे बोल्ट नीचे गिर चुके है और वो आगे नहीं जा सकता अब ये बंदा परेशानी में साइड में खड़ा काफी दिर निकल चुकी है अब सामने से उसको नजर आता है एक किसान आ रहा है ये सोच रहाता है इससे मदद मांगू ना मांगू ये क्या मदद कर पाएगा मेरी अभी ये सोच ही रहाता है किसान खुदी आकर पूछ लेता है साब कोई परेशानी है तो बताईए क्या मैं आपके कोई मदद कर सकता हूँ वो आदमी जो के पहले से परेशान है गुस्से में बोलता है मेरा टायर पंक्चर हो गया स्टेपनी लगाने लगा बोल्ट नदी में गिर गए आसपास कोई मकैनिक नहीं है तु भी क्या मेरी मदद करेगा वो किसान समझ गया कि गर्मी और परेशानी की वज़े से ये बंदा गुस्से में है किसान मुस्कुराता है और कहता है किसाब यहां से 10 किलोमेटर दूर एक मकैनिक है जिसके पास आपको गाड़ी का समान मिल जाएगा और वहाँ जाने के लिए आप एक काम कर सकते हो आप अपनी गाड़ी के बाकी के तीनों टायर का एक एक बोल्ट निकाल कर इस टायर में लगा लो और फिर धीरे धीरे गाड़ी चला कर वहाँ तक चले जाओ आपका काम हो जाएगा वो आदनी हरान रहे गया उसका गुस्टा एकदब शांत हो गया जिस प्रॉब्लम से मैं आदे गंटे से जूज रहा था इसने कितनी आसानी से उसका सल्यूशन दे दिया उसने किसान को बोला सौरी यार मैं गुस्से में था लेकिन तुझे इतनी जल्दी सल्यूशन कैसे मिल गया पहले भी ये प्रॉब्लम होई थी कि कभी तेरे साथ किसान मुस्कुराया और कहता ऐसा कुछ नहीं है एक ही फरक है एक ही फरक है कि आप उस परिस्थिति में अपनी परिशानी के बारे में सोच रहते मैं उसी परिस्थिति में हल के बारे में सोच रहा था सो दोस्तों यहां तो आप प्रॉब्लम औरियंटेड हो सकते हैं यहां फिर सल्यूशन औरियंटेड हो सकते हैं यहां तो प्रॉब्लम आते ही परिशान होते होगे प्रॉब्लम के रावा कुछ देखेगा नहीं, परिशानी की वज़े से कुछ सोच नहीं पाओगे, लेकिन अगर आप सल्यूशन ओरियेंटेड हो, तो आप सल्यूशन की तरफ फोकस करोगे, आपका दिमाग हर डूढने में जाएगा ना कि परिशानी डूढने में. जब महराना प्रताब की सेना में अकबर की सेना के मुकाबले हाती कम थे, तो उन्होंने अपने घोडों के आगे नकली सून लगा दी, कि हाती उनको अपना समझ के मारेना. उन्होंने problem पे focus नहीं किया कि हाती कम है, उन्होंने solution पे focus किया, घोडों को हाती बना दिया धीरुबाई इमानी ने अपने financial status को, अपनी माली हालत को problem नहीं माना उन्होंने पकोड है बेचे, येमिन में जाके job करी, कुछ भी किया आगे बढ़ते रहे क्योंकि वो solution oriented थे, problem सोचके रुप नहीं गए, बैट नहीं गए इन लोगोंने problem पे focus नहीं किया, हम तो गुलाम है, हम तो स्लेव हैं, गुलाम ही में रहना पड़ेगा इन्होंने solution पे focus किया कि कैसे देश को अजाद कर सकते हैं एक और नाम जो मैं आपको बताना चाहूंगा, जिसकी आवाज मैं अभी से सुन पा रहा हूँ, वो है तुम तुमारी आवाज कि तुम problem oriented नहीं, solution oriented हो, आज से solution oriented हो problems हर जगा आएंगी, business में आएंगी, पढ़ाई में आएंगी, relations में आएंगी लेकिन जो लोग problem oriented होते हैं, उनको परिशानी के इलावा कुछ नहीं दिखता, परिशानी की वज़े से दिमाग चलता नहीं, हिम्मत और टूख जाती है लेकिन जो लोग solution oriented होते हैं वो सीखते हैं, आगे बढ़ते हैं solution पर focus करते हैं, हल पर focus करते हैं और हिम्मद और जुड़ जाती है वो संजू मूवी में गाना था ना इन गर्दिशों के बादल पर चड़के वक्त का गिरिबान पकड़के पूछना है जीत का पता कर हर मैदान पते अगर आपको भी हर मैदान को पते करना है तो ये बात याद रखना कि आपको problem oriented नहीं solution oriented बढ़ना है हिम्मत तोड़नी नहीं हिम्मत बढ़ानी हैं, हर बार focus solutions पे करना है problem की वज़़े से रुखना है stay blessed, stay inspired and I love you all